तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, टोटनिक का एक प्रोड़क्ट है, जो कि यहाँ पर आप देश सकते हो, Import 31, काफी बढ़िया है, यह चीज है काफी useful होता है, जब आपके पास कोई laptop या PC है, जो कि आपको extra port की जरूरत है, extra USB port की जरूरत है, तो आप यहाँ पर 4 port USB hub चेक कर सकते हो, 4 port USB hub है, यह छोटा सा जो प्रोड़क्ट है, काफी काम का है, मेरे पास इससे पहले 2-3 टाइप के थे, मुझे दिक्कत क्रेट होता है, कभी USB बगरा सेट करने में, या data transfer करने में, मुझे दिक्कत होता है, जब से यह प्रोड़क्ट मैंने लिया हूँ, और भाई एकदम से परफेक्ट हो रहा है मेरा काम, और मैनेज कैसे करते हैं, तो यहाँ पर आप दे सकते हो, यह छोटा सा प्रोड़क्ट है, और यह डिटेल्स हो आप चेक कर सकते हो, यह जो है, यहाँ पर यहाँ पर एमपोर्ट 31, पोर्ट 1484, ग्रे कलर का है, USB हाँ है, तो यह जो क्वांटिटी वान है, 799 दिखा रहा है, थोड़ा सा प्राइस और कम मिला था, तो मैं आपको लिंक डिस्पोशन दे दूँगा, आपको वहाँ से चेक आउट कर सकते हो, इस टाइप का मल्टी प्रपर्ज के लिए आप यूज कर सकते हो, आपके लाप्टप से अलग-अलग डिवाइस को, ठीक है दिटेल्स भी आपको दिखाया गया है, यहां पर आपको देशकते हो, बैस नमपर शेट अब अगरा, और काफी लाइट है, और भाई, इसका मेटल वोड़ी है, मुझे काफी पसंद आया, मैं पड़ावड इसको करनेट करका आपको दिखाता हूं, देको मेरा एक हार्ड आपको दिखाते होने के बाद मैं यहां पर जस्ट मेरे लाप्टॉप में करनेट कर दोंगा, यह आराम से ही है, करनेक्ट हो जाता है, तो कोई दिक्कत नहीं, जिंजड नहीं, मुझे काफी प्रोब्लेम हो रहा था भाई, इस टाइप का एक छोटा सा प्रोड़क के लिए मैंने one point से मैंने यहां पर कर दिया connect, देन इसके बाद कोई अगर data transfer करना है, PC to laptop, laptop to mobile जो भी है, तो इसके through भी आप यहां पर connect करके use कर सकते हो, है ना काफी मज़ेता है, तो इस वीडियो को like कर दिजए, एक साल की warranty मिलता है, आपको दिक्कत नहीं है, और यह उपर जो मैं आन बंदे मातलो